How to do use Multani mitti for skin whitening. Good morning दोस्तों, Razia 's Channel में आप सभी का स्वागत है। मैं आपकी दोस्त Razia लेकर के आई हूँ आज आपके लिए मुल्तानी मिट्टी का यूज़ आप कैसे करें और स्किन वाइटनिंग के लिए। तो आइए सबसे पहले हम जानते हैं कि भाई हम जो मुल्तानी मिट्टी देखते हैं उसे किसी काम का नहीं समझते हैं, उसे बेकार समझते हैं और अजीब अजीब तरह के फेस पैक के पीछे भागते हैं। ये हमारे लिए कितने फ़ायदेमंद है ये मुल्तानी मिट्टी। और अगर आप इसे वीकली टू टाइम use करते हैं तो आपको इस तरह का स्किन वाइटनिंग मिल जाएगा। तो सबसे पहला स्टेप बताने के लिए हमें टैक्सा का फेस वॉश use करना है। आप टैक्सा का फेस वॉश आप लीजिए, अदरवाइज़ के बारे में तो मैं बा-, बात नहीं कर सकती। सबसे पहले इससे आपको फेस को वॉश कर लेना है और जब आप फेस वॉश कर लिए तो इसे अच्छी तरह से टॉवेल से हेल्प से डैप डैप करके पानी को हटा लीजिए फेस से, यानी कि सुखा लीजिए। अब बारी आती है मुल्तानी मिट्टी की। आपको लेना है मुल्तानी मिट्टी। आपको मुल्तानी मिट्टी पीस लीजिए, उसे छान लीजिए, दो से, दो से तीन चम्मच हो और उसमें चंदन पाउडर हो, सैंडलवुड जिसे कहते हैं। आप इसे घस लीजिए, घस करके ये भी जितनी आपने मुल्तानी मिट्टी ली है उतना ही ये भी लें, दोनों को बराबर ले लिया। अब आपको लेना है रोज़ वाटर। अब आप देखते हैं मार्केट में बिकते हैं दस रुपए वाले रोज़ वाटर, मैं उस रोज़ वाटर की बात नहीं कर रही हूँ, आप ज़रा प्रीमियम क्वालिटी का रोज़ वाटर लीजिए। इन तीनों को मिक्स करके इस तरह से आप एक पेस्ट तैयार कर लीजिए। जब आपने इन तीनों को अच्छी तरह से मिक्स करके पेस्ट तैयार कर लिया तो पाँच मिनट के लिए इसे रेस्ट पे छोड़ दें। उसके बाद आप इसे फेस पर अप्लाई करें, इस तरह से पूरे फेस पर अप्लाई करें और दस से पंद्रह मिनट इसे सूखने के लिए छोड़ दें, क्योंकि सूखना बहुत ज़रूरी है। जब आप मुल्तानी मिट्टी लगाएंगे तो चेहरा जैसे जैसे ये सीखे सूखेगा चेहरा ल-, टाइट हो, होने लगता है, इसलिए थोड़ा सा टाइम दीजिएगा और दस मिनट, पंद्रह मिनट, पंद्रह मिनट भी लग सकते हैं, पंद्रह से बीस मिनट तो होना लग ही जाते हैं, लेकिन दस मिनट एकदम मस्ट है इसलिए। और एक चीज़ का आपको ये भी ध्यान रखना है कि लोग पूछते हैं कि हफ्ते में कितने बार, तो दोस्तों हफ्ते में इस पैक को आपको टू टाइम use करना है। और जब आपका ये फेस पैक सूख जाए तो आप इसे पानी से वॉश कर लीजिए।
आप चाहे तो पानी से डायरेक्टली यूज़ वॉश कर लें या टॉवल को भिंगा करके उसे पोंछ लें। और उसके बाद आपको लेना है टैक्सा का एलोवेरा जेल। टैक्सा का एलोवेरा जेल आपको टू टाइम use करना है। जब आपने इतना कर लिया तो आपको ये वाला स्किन मिल जाएगा, यानी कि वाइटनिंग स्किन आपको मिल जाएगी। आपने जो चाहा उसे आप प्राप्त कर लिया। तो दोस्तों, मेरे कहने का अर्थ है कि अगर आप स्किन वाइटनिंग चाहते हैं तो आपको इतना काम करना होगा और इन्हीं चीज़ों को use कीजिए। तो दोस्तों, हम फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।